Upstocks, one of the highest rated trading app on Play Store with over 1 million plus download. ये app Hindi और English दोनों भाशाओं में available है. इसमें है charging tools with 100 plus indicators. Intraday charges केवल 20 रुपे पर trade है. Upstocks पर account खोलना बहुत आसान है, बस आपके पास pen card होना चाहिए. डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से आप Stocks पर free में open कीजी अपना DMAT account और बचाईए 577 रुपे इसके अलावा 28,000 तक के benefit जैसे के advisory services और भी बहुत कुछ. तो Upstocks है सबसे बहतरी इन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म, आज ही registration कीजीए, registration की link वीडियो के description में दी हुई है. कुछ ऐसा करके देखा, कि आज जो लोग तुझे पागल बोड़ रहे हैं, कल वही लोग तुझे सर कहकर बुलाएं. अरे कुछ ऐसा करके देखा, कि जो आज तेरे सपनों का मजाग उड़ा रहे हैं, कल वही तेरे जैसा बनने का सपना देखें. और ये सब केवल और केवल तेरी लगन से संभव है. लगन एक छोटा सा शब्द है, लेकिन जिसको ये लगन लग जाती है, उसकी जिन्दगी बदल जाती है. जिन्दगी में कभी किस्मत के भरों से मत बैठना, हारना मानने की आदट डाल लेना, यही आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाएगी. असफलताएं इंसान को तोड़ देती है, जीवन की राहों को एक नया मोर देती है, जो करता है जी जान से प्रयास पूरा, असफलताएं उसका पीछा छोड़ देती है. और अगर तुम किस्मत के भरों से बैठे हुए हो, तो तुम दुनिया के सबसे बड़े बेवकूफ हो, क्योंकि यह दुनिया आगे निकल जाएगी और तुम वहीं के वहीं रह जाओगे. इसलिए मेहनत करो और भहाने बनाना बंद करो, भहाने आपको कुछ पल की खुशी तो दे देंगे, लेकिन इसकी कीमत आपको भविश्य में चुकानी पड़ेगी. यह बात याद रखना कि इनसान कर्म करने में तो मनमानी कर सकता है, लेकिन उसका फल भोगने में नहीं. यह जिन्देगी का कड़वा सच है, कि अच्छाई हो सच्छाई को धूरने के लिए तुम चाहे पूरी दुनिया घूम लो, यह तुम्हें कभी नहीं मिलेगी अगर यह तुम्हारे अंदर नहीं है तो. कमाल का ताना दिया आज मंदिर में भगवान ने, मांगने ही आते हो, कभी मिलने भी आ जाया करो. इनसान के दुक्की सबसे बड़ी वज़ा है, तो यह है कि हमेशा उसे वही चीज याद रहती है, जो उसे हासिल नहों सकी. पहले लोगों ने सिखाया था कि वक्त बदल जाता है, और अब वक्त ने सिखा दिया कि लोग भी बदल जाते हैं. कोई फरक नहीं पड़ता कि आपका शरीर कितना विशाल और मजबूत है, क्योंकि शमशान तक आप अपने आपको नहीं ले जा सकते. आप चाहे कितने भी लंबे क्यों नहों मगर आप आने वाले कल को नहीं देख सकते. कोई फरक नहीं पड़ता कि आपकी तोचा कितनी गोरी और चमकदार है, क्योंकि अंधिरे में रोश्णी की ज़रुत आपको भी पड़ती है. कोई फरक नहीं पड़ता कि आप हसेंगे नहीं तो सब बे कहलाएंगे क्योंकि ये सारी दुनिया आप पर हसने के लिए तैयार खड़ी है जिन्दगी में हम जो चाहते हैं वो हमें आसानी से मिलता ही नहीं लेकिन क्या आपने कभी ये सोच कर देखा है कि हम वही चाहते हैं जिन्दगी से जो आसान होता ही नहीं साहिल पर पहुँचने से इंकार किसे है लेकिन तूफानों से लड़ने का मज़ा कुछ और ही है कहते हैं कि किस्मत खुदा लिखता है लेकिन उसे मिटा कर खुद की किस्मत लिखने का मज़ा कुछ और ही है जिन्दगी में सफल्दा पाने के लिए थोड़ा जोखिम उठाना पड़ता है सीडियें शड़ते समय उपर जाने के लिए नीचे की सीड़ी से पैर हटाना पड़ता है कभी तूटते हैं तो कभी बिखरते हैं विपत्तियों में इंसान ज्यादा निखरते हैं ये इंसान भी बड़ा जीव है जब पैरों से चल रहा होता है तो सोचता है चपल होती तो कितना अच्छा होता बाद में साइकल होती तो और कितना अच्छा होता फिर सोचता है मोटर साइकल होती तो बातों बातों में रास्ता कट जाता फिर ऐसा लगना लगता है कि अगर कार होती तो धूप का सामना ना कर ना पड़ता और जब ये सब हासिल हो जाता है तो लगता है कि हवाई जहाज होता तो ट्रैफिक की जंजट नहीं होती और जब यही इंसान हवाई जहाज में बैट कर नीचे हरे बरे घास के मैदानों को देखता है तो सोचता है कि नंगे पैर घास पर चलूँगा तो दिल को कितनी तसली मिलेगी, इंसान की चाहत की कोई सीमा नहीं है, लेकिन अगर आप अपनी जिन्दगी को खुबसूरती और जिन्दा दिली के साथ जीना चाहते हैं, तो हर पल को महसूस कीजिए, इश्वर को दिल से धन्यवाद दीजिए, कि उपहार में दिया हुआ उनका ये पल आप के लिए एक अनमोल तोफा है, जो सिर्फ आपको मिला है, आप बहुत खुश नसीब हैं, क्योंकि जो जिन्दगी आपको मिली है, बहुत से लोगों को वैसे जिन्दगी भी नसीब नहीं है, तो जिन्दगी में गलतियों को माफ करो, और आगे बढ़ो, जलने वालों क जलने दो छूल तो मासमान कर दो आगाज और हमेशा सुनो मन की आवाज अगर इस वीडियो में कहीं बातों सब सहमत है तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करके हमारे प्रयास का हिस्सा बनी है मैं मिलूँगा आप से अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सगारात्मा कूर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवाज